दिल्ली में सुबह सुबह मैं निकल पड़ा Vivo V30 Pro के कैमरा सैंपल्स लेने। पूरी शिद्दत से videos, photos, portraits, day time की, नाइट टाइम की सब शूट कर लिए मैंने आप लोगों के लिए। मकसद सिर्फ एक ही था कि आप लोग ये फोन खरीदो, उससे पहले इसकी थोड़ी डिटेल्ड कैमरा सैंपल्स एंड इसके कुछ तगड़े फीचर्स आप लोगों को बताऊं। और भाई अगर आपको ये मेहनत पसंद आए तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो। ऑल्सो इसका डिटेल्ड परफॉर्मेंस कंपैरिजन देखना है iQOO Neo 9 Pro और नथिंग फोन 2 के साथ, तो मुझे नीचे कमेंट्स में बताओ। And if you are new out here, मैं हूं ऋतिक, आप देख रहे हो gizbot, और सीधे चलते हैं टेस्टिंग पर।
तो भाई हम लोग पहुंच चुके हैं बूजी में for the briefing of Vivo V30 Pro series और अभी मैं फ्रंट कैमरा से शूट कर रहा हूं। एंड अब मैंने स्टेडी फेस ऑन कर लिया है, जिससे वीडियो आपको काफ़ी स्टेबल लग रहा होगा। 1080p 30 FPS पर शूट हो रही है। बैकग्राउंड का नॉइस कैंसिलेशन मैंने ऑन कर रखा है, पीछे गाने बज रहे हैं, कॉपीराइट स्ट्राइक ना आ जाए इस चलते मैंने ऑन कर रखा है जो नॉइस कैंसिलेशन है। और अब मैं कर देता हूँ नॉइस कैंसिलेशन को ऑफ, तो आपको क्लियरली आइडिया लग जाएगा बैकग्राउंड का कितना नॉइस आ रहा है। बाकी कलर्स आप लोग मेरे को चेक करके बताओ कि मेरे फेस पे कैसे लग रहे हैं कलर्स। पीछे के ब्लूज, अभी काफ़ी तेज़ सनलाइट आ रही है पीछे से, स्काई को इसने एक्सपोज कर दिया है। बाकी स्टेडी फेस को ऑफ करके स्टेबलाइजेशन आप लोग चेकआउट कर सकते हो। नॉइस कैंसिलेशन अभी भी ऑन है। वाइड एंगल पर अभी मैं शूट कर रहा हूँ तो काफ़ी कुछ ये कैप्चर कर पा रहा है। पीछे कुतुब मीनार है यहाँ पे। और अब मैं आ जाता हूँ, थोड़ा सा जूम इन करता हूँ। नॉर्मल वन एक्स पर फुटेज कुछ ऐसी लगती है और यहाँ पे टू एक्स का भी ऑप्शन है। अगर आपने कुछ एक्सेसरी वगैरह पहना हुआ है और आप उसे क्लियरली दिखाना चाहते हो तो वो इससे काफ़ी आसान हो जाएगा। बट मुझे भाई व्लॉग करना वाइड एंगल में ज़्यादा पसंद है। लेकिन भाई अब हम लोग आ चुके हैं रेयर कैमरा पे। 4K 60 FPS पर वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। मेरे हाथ में है blue colour variant of the Vivo V30 Pro series, glossy finish है इसका। अब मैंने कर लिया है वीडियो को काफ़ी ज़्यादा स्टेबलाइज। 4K 30 FPS पर मस्त स्टेबलाइजेशन यहाँ पे अवेलेबल है। तो थोड़ा वॉक अराउंड करते हैं, आपको स्टेबलाइजेशन का आइडिया लग जाएगा। इसमें काफ़ी रिफ्लेक्शन आ रही है तो फोकस करना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा फ़ोन के लिए, बट खैर बाकी कलर्स आप देखकर बताओ कि आपको ग्रीन्स कैसे लग रहे हैं यहाँ पे, रेड्स कैसे लग रहे हैं सोफे के, और blue colour Vivo V30 Pro का 4K 30 FPS stabilization पर। तो भाई मैंने अब अल्ट्रा स्टेबलाइजेशन ऑन कर दिया है। यहाँ पे 1080p 60 FPS पर आ गई है। वीडियोस अब बहुत ही ज़्यादा स्टेबल हो गई होंगी। मैं रेयर कैमरा से शूट करता हूँ, क्रॉप इन आप थोड़ा सा चेकआउट कर सकते हो। मेरे दोस्त लोग भी यहाँ पर आ चुके हैं और हम लोग टेस्ट कर रहे हैं वीवो का V30 Pro series. अब भाई अगेंस्ट द लाइट में हम लोग शूट कर रहे हैं और चेक करते हैं कि ये कलर्स अच्छे से निकाल पाता है कि नहीं। पीछे कुतुब मीनार भी आप लोगों को दिख रहा होगा।
वैसे इवेंट पर पहुंचते ही सबसे पहले मैंने ली सेल्फी और मुझे एक तगड़ा फीचर मिला जो है इसका सेल्फी ऑटो डिटेक्ट। इसका फायदा ये है कि जब भी सेल्फीज क्लिक कर रहे होते हैं और हल्का सा टिल्ट करते हैं ना, तो ऑटोमेटिकली ये वाइड पर शिफ्ट हो जाता है। कोई भी एक्स्ट्रा मेहनत नहीं करनी पड़ती वाइड एंगल पर टैप करने वाली।
और भाई मैं सेल्फीज क्लिक कर ही रहा था कि कुछ ही देर में मेरे दोस्त आ गए, तो हमने टेस्ट किया इसका दूसरा तगड़ा फीचर जो है जायस का बोके मोड। इसे बायोटार पर सेट किया मैंने और बैकग्राउंड ब्लर देखो भाई इसका पीछे के पेड़ की पत्तियों पर महँगे महँगे कैमरा लेंसेज से निकलता है सिर्फ। लेकिन भाई वीवो ने अपनी एक्स सीरीज में ये वाला फीचर दे दिया, जिसके बाद मेरे हिसाब से साठ हजार के बजट में ये बेस्ट कैमरा फोन बन गया मेरी नजरों में ऑफ कोर्स। इससे मैंने काफी सारी वेडिंग्स और पोर्ट्रेट शूट की and everyone who looked at the pictures उन्होंने मेरे से पूछा कि भाई ये कौन सा फोन है, ये कौन सा फोन है। और भाई इंटरेस्टिंग चीज ये है कि उन सबके पास आईफोन्स हैं। एंड गेस what, ये जो जायस वाला फीचर है वो अब वी सीरीज में भी आ गया है। V30 Pro में जायस का कोलैबोरेशन है और आपको पता ही है वी सीरीज एक्स सीरीज से काफी सस्ती रहती है। एंड अब ये दोनों ही फोन्स एक टेक्नोलॉजी भी शेयर करते हैं, जिसके चलते मुझे लग रहा है कि कैमरा कैमरा के लिए तो एंड स्पेशली पोर्ट्रेट्स के लिए ये काफी अच्छा पिक हो सकता है। ओवरऑल परफॉर्मेंस वाइज कैसा रहता है ये कंपटीशन के मुकाबले, वो तो मैं आपको War of Processors के बाद ही बताऊंगा। लेकिन भाई कैमराज में तो फॉर श्योर ये बहुत भयंकर टक्कर देने वाला है सारे ही फोन्स को अपने सेगमेंट के। खैर मीडिया और इन्फ्लुएंसर दोस्तों के साथ मेल मिलाव करके टाइम आ गया था खाने का, और यहाँ पर प्लेट मैंने आप लोगों के लिए सजा दी थी ताकि आप लोग इजीली कलर्स चेक कर पाओ कि Vivo V30 Pro के कैसे निकल कर आते हैं। काफी अच्छा पैलेट देखने को मिलेगा इसमें, आपको रेड, ग्रीन, ब्लैक और व्हाइट का अच्छे से आइडिया लग जाएगा। ऑल्सो V30 Pro में सुपर मैक्रो मोड है, जिसके चलते सब्जेक्ट के काफी पास से जाके आप फोटो क्लिक कर सकते हो। गुड टू हैव फीचर है ये मैक्रो शॉट्स के लिए। ऑल्सो V30 Pro में 50 mm की फोकल लेंथ मिलती है, तो जो पोर्ट्रेट्स है ना खास करके वो अच्छे निकल कर आते हैं एज डिटेक्शन में। लेकिन भाई ये कभी कभी मिस कर देता है, फिसल जाता है ये हल्का सा ट्रिकी सिचुएशंस में। लेकिन भाई यहाँ पर कैमरा की स्टेबिलिटी का अपडेट आ चुका है, तो होपफुली ये जो छोटे मोटे एरर्स हैं एज डिटेक्शन वाले वो फिक्स हो जाएंगे। नेक्स्ट तगड़ा फीचर मुझे इसमें मिला मोशन ऑटो फोकस। इसका फायदा सिंपल है, सब्जेक्ट को अगर मैंने लॉक कर लिया तो बाय चांस शूट करते वक्त मेरा हाथ हिल जाए या सब्जेक्ट खुद हिल रहा हो पर मैंने फोकस कर रखा है सब्जेक्ट पे, तो एंड रिजल्ट जो हमें फोटो मिलती है काफी ज्यादा मूवमेंट के बाद भी वो एकदम फोकस में निकल कर आती है। और यहाँ पर भी आप देख सकते हो यार इसका जो फोकस है डेफिनेटली रेजर शार्प था even after all the movements and jerks. खैर ये सब टेस्ट करने के बाद हम लोग गए डार्क रूम में इसका ऑरा लाइट चेक करने। मैं ये देखना चाहता था कि कितना फर्क पड़ता है इसके ऑरा लाइट से, and to my surprise it does the work well. बस सब्जेक्ट थोड़ा क्लोज होना चाहिए फोन के, बिकॉज यहाँ पे जो फ्लैश की इंटेंसिटी है Vivo V30 Pro में सेट नहीं कर सकते।
अनलाइक the पुराना वाला Vivo V29 Pro जिसमें इंटेंसिटी आप अलग से सेट कर सकते थे लाइट की, but then again for most bit it works and does the job. खैर अब शाम ढल चुकी थी और हम निकल पड़े मेले की तरफ, ये देखने कि Vivo V30 Pro में कितना दम रहेगा रात के टाइम। अब वैसे दम तो था पर मेरी उंगलियों को इसने वेवी कर दिया। मैं आपको बता रहा था ना, कभी-कभी इसका जो एज डिटेक्शन है वो थोड़ा ट्रिकी सिचुएशंस में फिसल जाता है, लेकिन भाई अपडेट आ गया है तो होपफुली ये छोटे मोटे एरर्स फिक्स हो जाएं। अब मेले में झूले तो बहुत सारे थे, सब ट्राई करने का मन था, लेकिन मेरे दोस्त की नजर पड़ी इस देसी आईफिल टावर पे, तो फिर क्या था, टूरिस्ट वीजा लगवा दिया उसका। वाइड एंगल नॉर्मल 50 mm और 100 mm सारी फोटोज उसको शूट करके दे दी। वैसे मैंने एक बुक भी लिखी है जिसका पोस्टर हमें मेले के अंदर मिला, तो सोचा कोट के साथ एक फोटो भी खिंचवा लेता हूँ। खैर फोटो वोटो क्लिक करवाने के बाद हम लोग निकल पड़े झूलों की तरफ। एक दो सेल्फीज ली हमने और मुझे रियलाइज हुआ कि जायस के अलग-अलग बैकग्राउंड ब्लर जो है वो सेल्फीज में भी है यहाँ, जो अगेन एक तगड़ा एड ऑन है और यूएसपी है Vivo V30 Pro का। एनीवे इस वक्त तक गला बहुत सूख गया था मेरा फोटो सैंपल लेते लेते, और सामने ही दिखी कुछ मजेदार ड्रिंक्स, काफी इंटरेस्टिंग और कलरफुल सी लग रही थी, पर भाई उसके जस्ट साइड में था काला खट्टा। तो गेस करो दोनों में से मैंने क्या लिया। तो अब रिफ्रेशमेंट हो गई थी, पेट पूजा का टाइम आ गया था, जिसके लिए हमने ली भेल और साथ ही में पेरी पेरी पटेटो क्रिस्प्स, जो काफी टाइम से नहीं खाया था मैंने, और अपने दोस्त को भी ये पहली बार ट्राई करवाया। खैर अब पूरा दिन कंप्लीट हो गया था, काफी थकान भी हो गई थी, तो मैंने अपने दोस्त आशीष को दिया एक फूल और हम दोनों ही निकल पड़े घर की तरफ। तो वही ये थी आज की पूरी टेस्टिंग। अब ओवरऑल कैमरा वाइज वीवो ने डेफिनेटली एक फीचर पैक्ड फोन बनाया है। एंड यस, जैसा आप सोच रहे हो मैं भी सोच रहा हूँ, कोई फोन परफेक्ट नहीं होता। जहां अच्छे फीचर्स दिख जाएं समझ जाओ कहीं ना कहीं तो कॉम्प्रोमाइज करना ही पड़ेगा। तो इसमें जो प्रोसेसर आपको मिलता है वो पिछले साल वाला ही जो V29 Pro में था, डायमेंसिटी 8200, सेम प्रोसेसर है इसमें। और यार इसमें मोनो स्पीकर्स मिलते हैं इस प्राइस सेगमेंट में। लेकिन भाई जब बात आती है कैमरास की, तो V series की एक खास बात है वेडिंग मोड, जो स्पेशली इंडियन लोगों के लिए बनाया है। फेस्टिवल डेज जैसे होली, दिवाली, शादी में ये काफी पंची कलर्स क्लिक करता है। हम मैंने काफी लोग के कमेंट्स भी पढ़े थे, लोग बोल रहे थे कि यार ये जो ऑरा लाइट फीचर है वो थोड़ा गिमिकी लगा। अगर इसे भी छोड़ दें हम और सिर्फ और सिर्फ बात करें प्योरली कैमरा परफॉर्मेंस की, तो जो यहाँ पे जायस का कोलैबोरेशन है मेरे हिसाब से ये काफी तगड़ा रोल प्ले करता है, क्योंकि पोर्ट्रेट्स जिन लोगों को क्लिक करना पसंद है, महंगे महंगे कैमरास खरीदने पड़ते हैं, महंगे महंगे लेंसेज खरीदने पड़ते हैं, उन लोगों के लिए this is a blessing. Light चले गई भाई रिकॉर्ड करते करते, तो अब हम करेंगे ऑरा, क्या हम ऑरा लाइट, अब चाहे आप इस ऑरा लाइट वाले फीचर को गिमिक ही बोल दो, पर जो यहाँ पर जायस के साथ कोलैबोरेशन है ना भाई, that in itself makes this phone very lucrative, क्योंकि यार जो ये बैकग्राउंड ब्लर निकाल कर देता है ना जायस वाले मोड में, उस टाइप का और उतने सारे वेरिएशंस वाले बैकग्राउंड ब्लर निकालना किसी भी फोन के लिए इस सेगमेंट के इम्पॉसिबल है। And the sheer amount of money that it takes to replicate the effect, अगर आपको सेम सा इफेक्ट चाहिए तो भाई महंगे महंगे कैमराज, महंगे महंगे लेंसेज खरीदने पड़ते हैं उसके लिए। सिंपल भाषा में काफी पैसा खर्च करना पड़ता है, पर वो सारी टेक्नोलॉजी एक स्मार्टफोन में मिल रही है। तो भाई अगर आपको एक ऐसा स्मार्टफोन चाहिए कि आपने सोशल मीडिया के लिए पिक्चर खींची और फटाफट अपलोड कर दी बिना किसी एडिटिंग के झंझट के, एंड ओवरऑल कैमरा ही आपकी मेन प्रायोरिटी है, तो आई थिंक ये एक अच्छा पिक हो सकता है, आप इसे कंसिडर कर सकते हो डेफिनेटली। बाकी इसका परफॉर्मेंस टेस्ट देखना है नियो 9 प्रो और नथिंग फोन 2 के साथ, तो नीचे मुझे कमेंट्स में बताना और मैं आप लोगों को मिलता हूँ नीचे कमेंट्स में।